Welcome back to my YouTube channel, this is Dipesh Bhandari. तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे nifty का analysis, banknifty का analysis, आज मैंने क्या trade लिया और उसके पीछे का रिस्क रिवॉर्ड कितना था। तो गाइस आज मार्केट में बहुत ज़्यादा मतलब खून देखने को मिला, एकदम से ऊपर मतलब थोड़ी सी गैप अप ओपन हुई और एक बड़ी रेड कैंडल बनाई है। पहले मैं पाँच मिनट पर आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। आज ऑलमोस्ट nifty ओपन हुई थी 49 पॉइंट्स ऊपर, बट ऊपर लेवल सस्टेन नहीं की और सेलिंग आना शुरू हो गया था। स्टार्टिंग के कैंडल में हमें इसे थोड़ा सा पॉजिटिव किया था, बट लेकिन अगेन फर्स्ट और सेकंड कैंडल में हमें trade नहीं करना। अगर कहीं ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आए, हमें हमेशा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन trade करना है। तीन चार पाँच छः कैंडल बनने के बाद सातवीं आठवीं कैंडल पर trade करेंगे, तभी हम ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पर trade कर पाएंगे। बाद में उसने 410 के एक नीचे का लेवल काटा और नीचे जाने के बाद अगेन एक थोड़ा रेंज में घूमने लग गई, बट आज पूरा दिन सेलिंग रही, ऊपर गई, एक नीचे फिर से आई और इसने एक लो टच किया ऑलमोस्ट 162 का। तो वन वे आज सेलिंग हमें देखने को मिली, थोड़ी सी इसने पुल बैक लिया। अगर यहाँ के ऊपर ब्रेकआउट आ जाता तो हमें डेफिनेटली मार्केट ऑलमोस्ट अराउंड 320 और 386 के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते थे, बट यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं आया, मार्केट ने रेजिस्टेंस ली और अगेन नीचे जाना शुरू कर दिया। अभी 194 चल रही है और टाइम हो रहा है 319। अभी मतलब साढ़े तीन के आसपास की क्लोजिंग आ जाएगी, बट मोस्ट प्रोबेबली अब 200 के नीचे हमें क्लोजिंग मिलेगी। मैंने आपको डेली चार्ट पर पहले भी समझाया कि मेरे लिए जो मेन अभी इंपॉर्टेंट सबसे बड़ा लेवल है वो है 151 और 41 के बीच में। मैं आपको ये मार्क करके दिखा देता हूँ। ऑलमोस्ट 140 या 4 का पकड़ सकते हो लेवल, 141 का लेवल। अगर डेली बेसिस पे कल इधर मार्केट रेड क्लोज कर देता है, इसको ब्रेकडाउन एक और दे देता है, तब हम ये मान सकते हैं कि जो बुलिश ट्रेंड था अब वो थोड़ा सा वो ठंडा पड़ जाएगा, अब वो थोड़ा न्यूट्रल में आ जाएगा। इनफैक्ट अब वो थोड़ा बीरिश में कन्वर्ट हो सकता है, क्योंकि ये लेवल कट करने के मतलब ये होगा कि मार्केट अब अच्छा खासा नीचे पुल बैक ले सकती है, क्योंकि कल थर्सडे है और एक्सपायरी का प्रेशर भी रहेगा। माइट भी हो सकता है थोड़ा ऊपरली साइड पे भी हो सकता है, या फिर हो सकता है एक रेंज में भी trade करना शुरू कर दे। कल हाई पॉसिबिलिटी वैसे यही है कि मार्केट एक रेंज में trade करे, क्योंकि एक ही इतना बड़ा मोमेंटम इसने आज ही दे दिया था। अब मैं बात करता हूँ banknifty की। banknifty उससे भी ज़्यादा प्रेशर देखने में मिली as compare to Nifty. Nifty एक परसेंट के आसपास नीचे है तो banknifty one point sixty three percent नीचे थी। तो banknifty ने क्या किया आज ऑलमोस्ट अराउंड 166 पॉइंट ऊपर खुली, ऊपर से रेजिस्टेंस ली। रेजिस्टेंस लेने के बाद हमारा आज हर एक लेवल कटा, जो भी हमने सपोर्ट बताई थी हर एक लेवल पर सपोर्ट करती गई। थोड़ी ऊपर जाने की कोशिश की, फिर से नीचे आ गई और नीचे आते आते आप एक कैंडल ही देख सकते हो इतनी बड़ी वाली, ऑलमोस्ट 0.57% इसने पाँच मिनट में निकाल दिए थे और 0.36% अगेन इसने अगले पाँच मिनट निकाल दिए थे। तो मतलब मैक्स अगर हम देखें यहाँ पर कैलकुलेट करें तो हम ये चेक कर सकते हैं इस कैंडल का हाई और इस कैंडल का लो अगर पकड़ करके चलें तो डेढ़ परसेंट हमें दस मिनट में मूवमेंट मिल गई। डेढ़ परसेंट बहुत बड़ी मूवमेंट होती है गाइस, मतलब nine eighty nine, forty three thousand वाली banknifty एकदम से साढ़े तीन सौ रह गई।
तो सेलिंग आने के बाद अगेन थोड़ी सी बाइंग I, but buying sustain नहीं कर पाई और फिर से सेलिंग आना शुरू हो गया है। अब इसके तो कल के लिए लेवल देना भी बहुत मुश्किल है गाइस, क्योंकि अभी banknifty का भी मैं आपको ओवरव्यू एक बता सकता हूँ। हमने जो लेवल एक मेन बताया था banknifty में 880 का, अगर 880 के नीचे क्लोजिंग आती है तब हमें थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिलेगा और हमने कहा था कि पाँच सौ सैंतीस तक का हमारा टारगेट होगा, बट पाँच सौ सैंतीस इसने आज ही टच कर दिया है। तो 550 के नीचे, 850 के नीचे, 880 के नीचे क्लोजिंग आ रही है, ये तो एक नेगेटिव क्लोजिंग मैं मानूंगा। बट कल माइट भी चांस हो सकता है कि कल एक ज़्यादा वॉलेटाइल ना रहे, ना ज़्यादा ऊपर जाए ना ज़्यादा नीचे आए, एक ही रेंज के बीच में trade करना शुरू कर दें। banknifty के लिए हमारी जो सपोर्ट रहेगी वो रहेगी ऑलमोस्ट अराउंड 42,200 के आसपास। बट गाइज हमें banknifty ज़्यादा भी थोड़ा सा nifty प्रेफर करना होगा, क्योंकि banknifty थोड़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है, क्योंकि डेफिनेटली आज मैक्सिमम लोगों के अकाउंट खाली हो गए होंगे, ऑप्शन सेलर के भी ऑप्शन बायर के भी। ऑप्शन सेलर दूर की जो पुट, दूर के जो कॉल सेल करके बैठते हैं या फिर पुट सेल करके बैठते हैं, अगर आज की उन्होंने पुट सेल की होगी गलत जगह पर तो अगेन वो ट्रैप हो गए होंगे और काफ़ी उनको बड़ा लॉस देना पड़ गया होगा। एज एन ऑप्शन बायर अगर आपने कॉल बाय की होगी तो आपको बहुत बड़ा, यहाँ देख सकते हो कितनी बड़ी रेड कैंडल है, ऑलमोस्ट एक डेढ़ परसेंट आपका मतलब पूरा कैपिटल डिस्ट्रॉय कर सकती है। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ अपने स्टॉप लॉस और अपनी हेज पोजीशन साथ साथ में रखो ताकि आपका लॉस कम से कम हो। ऐसी मूवमेंट ऐसा ना हो कि आपका पूरा कैपिटल डिस्ट्रॉय कर दे और बाद में आपको लगे कि शेयर मार्केट एक जुआ है। हमें स्टॉप लॉस और हेजिंग टाइम पर हमें यूज़ करनी है, क्योंकि ऐसा कभी भी हो सकता है, ये कई भी दिन आ सकता है, कोई भी दिन में ऐसा बड़ा मूवमेंट आ सकता है, अनएक्सपेक्टेड आ सकता है। अब मैं बात करता हूँ nifty की। nifty की अगेन हमें चेक करना है, ये मैंने आपको क्रूशियल सपोर्ट बता दी है जो है 18,141। banknifty की है हमारी forty three, forty two thousand three hundred के आसपास, टू हंड्रेड के आसपास की। अगर इनके नीचे लेवल करते हैं तब हम बेरिश हो जाएंगे, हमें बुलिश रहने का कोई मतलब बनेगा नहीं, फिर बहुत नीचे का टारगेट एक्सपेक्ट करने पड़ेंगे। एक बारी लेवल कट जाए दोनों तो। banknifty इनफैक्ट एक बारी थोड़ा बेरिश पे कन्वर्ट हो चुकी है, nifty अभी नहीं हुई, nifty लेवल होल्ड कर रही है। अब कल के लिए मज़ेदार होगा दिन देखने के लिए कि कल ये लेवल होल्ड करके एक बारी ऊपर जाना शुरू करेगी या फिर नीचे ही आएगी। अब मैं आपको अपना Profit एंड Loss दिखा देता हूँ। ऑर्डर बुक हम पोजीशन में गए, आपको मैं व्यू पोजीशन दिखा देता हूँ, एक बारी अपना ये रिफ्रेश भी कर देता हूँ। तो आज ऑलमोस्ट हमने यहाँ पे थोड़ी सी बीच में बुलिश पोजीशन बनाई थी, हमने 122 पर पुट बेची थी और एक सौ हमारा सत्ताईस अट्ठाईस का स्टॉप लॉस था, पाँच रुपये का स्टॉप लॉस था और ऑलमोस्ट 10 से 11 रुपये का टारगेट था। हमने यहाँ पर 4500 रुपीज़ बुक किए थे। अभी आप चेक कर सकते हो, अगर हमें Profit बुकिंग भी टाइम पर करनी पड़ेगी। अगर मैं Profit बुक नहीं करता तो 231 चल रही है, which is more than 100 points. 100 point into नौ चार सौ पचास मतलब मेरे को पैंतालीस हज़ार रुपये से ऊपर का नुकसान देना पड़ता। हमें जो Profit है वो टाइम पर बुक करने ही पड़ेंगे, अगर Profit बुक नहीं करेंगे तो लॉस बहुत बड़ा देना पड़ेगा और हमें हमेशा हेज और स्टॉप लॉस के साथ trade करना पड़ेगा। मेरा अगेन जो nifty का मैं बता सकता हूँ आपको, मैंने किधर trade लिया था, एक सपोर्ट नजर आ रही थी, उस हिसाब से मैंने देख करके trade ले लिया था। वहां पर मेरे को लगा था एक बाइंग का मोमेंटम दिख सकता है। तो इस लेवल के आसपास जब मार्केट एक होल्ड कर रही थी, मैंने आपको कहा था प्राइस एक्शन इन बीच में जब भी बनेगा तब हम थोड़ा सा बुलिश trade ले सकते हैं। यहाँ पर थोड़ी ग्रीन कैंडल बनी, मैंने थोड़ा सा यहाँ पर बुलिश trade लिया, यहाँ पर Profit बुक कर लिया। यहाँ पर जब सेलिंग देखने का दबाव मिला तो नीचे आना इसने शुरू कर दिया था।
तो गाइज यही था मेरी तरफ, मेरा आपके लिए छोटा सा एक ऐसा अपडेट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो do like share comment and subscribe my channel. Guys मैं आपको अभी भी यही कह रहा हूँ, अब कम क्वांटिटी में trade करना, एग्रेसिव होकर मत प्ले करना। Thank you and have a.